गुजुरात में पिछले आठ दस सालों के दौरान दोच्यार नहीं 22 एक्जाम्स के पेपर लिख हुए उसमें कोई इन्विस्टिगेशन नहीं, कोई जाच नहीं, कोई गिरफतारिया नहीं एक दो नहीं 22 एक्जाम्स के पेपर लिख हुए गुजुरात में मुंद्रा के पोर्ट पर एक लाख पचत्तर हजार करोड का ड्रक्स पाया गया जिसकी इंटरनेशनल मार्केट में कीमत एक लाख पचत्तर हजार करोड है उतना ड्रक्स पाया गया जिस मुंद्रा के पोर्ट पे यदि आपके घर में 10 ग्राम भी ड्रक्स पकड़ागाई पत्रकार साथियों आपको भी नहीं छोड़ेगे लेकिन गुटम अदानी साथ उनके खिलाफ कोई कारवाई नहीं कोई अफायर नहीं कोई जाँच नहीं कोई इन्वेस्टिकेशन और इंट्रोगेशन के लिए एक बार भी नहीं बुलाया गुजरात भाजपा की एक दलित समाज की महिला कारेकरता ने भाजपा के सिटिंग मंत्री के खिलाफ बलातकार करने का लगातार बलातकार करने का इलजाम लगाया गुजरात की विदान समा में भी इस मुद्दे का उठाया गया उस मामले में पर भी कोई इन्वेस्टिकेशन नहीं कोई जाँच नहीं कोई एफायर नहीं इस देश में धर्मसंसत के नाम पे एक स्पेसिफिक समुदाई के लोगों के जीनोसाइड का कॉल दिया जाता है कोई इन्वेस्टिकेशन नहीं होता कोई जाँच नहीं होती कुछ लोग पप्लिकली कहते हैं कि गोली मारो सालो को फिल्पी इस में इन्वेस्टिकेशन नहीं होता जाँच नहीं होती एफायर नहीं होती मेरे केवल एक ट्वीट करने पर पी एमो में बैठे गौड से के भक्तों ने इतने संगीन दो एफायर कुछ पर कर दिये आप सभी का हार्दिक स्वागत है मैं स्वागत करता हूँ हमारे बीच वडगाम के जुझारू एवं लोकप्रिय विधायक भाई जिगनेश मेवानी जी का साथ में भाई राजेश लिलोतिया अध्यक्ष अनुसुजित जाती विभाग एएसीसी के एगं अखिल भारती कॉंगर्स कमिटी की राश्ट्री प्रवक्ता स्रीमती सूप्रिया स्रीनेट जी का साथियों जब किसी राजी की पुलिस पच्चिस सो किलोमेटर की यात्रा करके रात के अंधेरे में किसी विधायक को गिरफतार करने के लिए पहुँचे तो बड़ी चिंता की बात है और पिछले आठ वर्सों में पहले ये सामानिय लोगों के साथ होता था सोशल मीडिया पोस्ट की लिए उसके बाद आप पत्रकार साथियों के साथ होने लगा समाज सेवकों के साथ होने लगा बुद्धी जीवीयों के साथ होने लगा और अब विपक्ष के नेताओं के साथ भी यह होने लगा है पर जिगनेज भाई ने भी बता दिया कि यह फ्लावर नहीं फाएर हैं मैं आगरा करूंगा उनसे कि वो पत्रकारवारता को संभोधित करें पीएमों में बैठे गौड से कि कुछ भक्तों के द्वारा मुझ पर जो एफायर हुए उसके उपर मैं आज ये प्रेस कॉन्फरेंस कर रहा हूँ साथियो सबसे पहला मेरा सवाल है कि गुजरात में पिछले आठ दस सालों के दौरान दो च्यार नहीं 22 एक्जाम्स के पेपर लिख हुए उसमें कोई इन्विस्टिगेशन नहीं कोई जाच नहीं कोई गीरफतारिया नहीं एक दो नहीं 22 एक्जाम्स के पेपर लिख हुए गुजरात में मुंद्रा के पोर्ट पर एक लाख पचत्तर हजार करोड का ड्रक्स पाया गया जिसकी इंटरनेशनल मार्किट में कीमत एक लाख पचत्तर हजार करोड है उतना ड्रक्स पाया गया जिस मुंद्रा के पोर्ट पर यदि आपके घर में 10 ग्राम भी ड्रक्स पकड़ागाए पत्रकार साथियों आपको भी नहीं छोड़ेगे लेकिन गवटम अदानी साथ उनके खिलाफ कोई कारवाई नहीं कोई अफायर नहीं कोई जाँच नहीं कोई इन्वेस्टिगेशन और इंट्रोगेशन के लिए एक बार भी नहीं बुलाया गुजराथ भाजपा की एक दलिज समाज की महिला कारे करता ने भाजपा के सिटिंग मंत्री के खिलाफ बलातकार करने का लगातार बलातकार करने का इलजाम लगाया गुजराथ की विदान समा में भी इस मुद्दे का उठाया गया उस मामले में पर भी कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं कोई जाँच नहीं कोई एफायर नहीं इस देश में धर्मसंसत के नाम पे एक स्पेसिफिक समुदाई के लोगों के जीनोसाइड का कॉल दिया जाता है कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं होता कोई जाँच नहीं होती कुछ लोग पब्लिकली कहते हैं कि गोली मारो सालों को फिर भी इसमें इन्वेस्टिगेशन नहीं होता जाँच नहीं होती एफायर नहीं होती और मेरे केवल एक ट्वीट करने पर पी एमों में बेठे गोड से के भक्तों ने इतने संगीन दो एफायर मुझ पर कर दिये वाट ड़ दिट सो ये क्या दिखाता है गुजरात की सरकार प्रधान मंत्री और देशकी मोदी सरकार की मंसा क्या है उनका इंटेंशन क्या है उनकी प्राइवरिटी क्या है एक लाग पच्छत्तर हजार करोड का ड्रक्स पकड़ा जा रहा है उसमें आप किसी की जाच नहीं करना चाते एक दलित महिला भाचपा के मंत्री के खिलाब बलादकार का इलजाम लगाती है आप उसमें कोई जाच नहीं करना चाते एक दो नहीं बाइस एक्जाम्स के पेपर लिख होते है आप उसमें कोई जाच नहीं करना चाते लेकिन मैं केवल एक ट्वीट कर दिया और ट्वीट का कंटेंट क्या है मैंने केवल यहीं कहा कि गुजरात के हिम्मत नगर, खंभात और वेरावण इन तीन जगा पर जहां पर communal tension हुआ है, communal clashes हुए है, तो चुंकि जब प्रदान मंतरी गुजरात से है और वो गुजरात के दोरे पर है, गुजरात आने वाले है, तो मैं उनको बिंती करता हूँ कि महात्मा का मंदिर बन करते हुए आप जब गुजरात आ रहे हैं, तो प्लीज शांती और अमन बनाए रखने का अपिल करें, मैंने उनको यहीं अपिल किया है, कि आप गुजरात की जनता को कहें, कि दंगा फसाद ना हो, पीस और हार्मनी मेंटेन करिए, क्या इस देश में शांती और अमन से लगी कि मैंने यह कहा कि गौड से के भक्त है, तो मैं इस प्रेस कॉन्फरेंस के माद्यम से उनको चैलेंज करता हूँ, कि बहिया लाल किले की प्राचीर पे चड़के गौड से मुर्दाबाद का नारा एक बार लगा दीजिए, तो दूद का दूद और पानी का पानी हो उननीस तारीक को मेरे खिलाफ एफायर होता है, मैं सिटिंग हमेले हूँ, अचानक पुलीस रातों रात पचीस सो किलो मिटर की दूरी तै करके आसाम से गुजरात आती है, उननीस तारीक एफायर हुआ, मुझे समझ नहीं आ रहा है, उन्होंने कितने बज़े फ्लाइट ब बैंगलोर का फ्लाइट, बैंगलोर से एमदाबाद का फ्लाइट, एमदाबाद से एक सो चालिस किलो मिटर दूर, वडगा मेरे कॉंस्टुटून से वहां मुझे गिरपतार करने आए, मतलब की कहीं न कहीं एफायर करने से पहले आफके फ्लाइट की टिकिट्स बुक हो च मेरे परिवार से मेरे मातापिता से बात करने के अनुमती नहीं, मेरे लॉयर से बात करने नहीं दिया, यहां तक कानून के धजिया उड़ा कर, एक MLA का जो प्रोटोकॉल और प्रिविलेज होता है, उसके तरफ पूरा बलातन डिस्रिगार करते हुए, गुजरात की विदा विदान सभा के स्पीकर को भी पताया नहीं, उनको भी पताया नहीं, उनको भी जान नहीं थी, उनको भी पता नहीं था कि हमारे सिटिंग MLA को आसाम पुलिस गिरपतारी करने के लिए आई है, वो जब आसाम पहुचे शायद उसके बाद मैं उनकी कस्टरी में गया, तब स किया है और ये गुजरात की सरकार के लिए शर्मिंद्गी की बात होनी चाहिए इसमें उनकी तूथू हुई बावजूद उसके उनको शर्मिंद्गी महसुस नो हुई एक महिला को आगे किया और दूसरा एफायर मुझ पे करवाया मैं मानता हूं इससे बड़ी बुजदिली और कायरता कुछ नहीं हो सकती मैं ये कहना चाहूंगा ये है चपन इंच की कायरता ये है चपन इंच की बुजदिली आप एक महिला को आगे करके पचीस सो किलोमेटर दूर बेठे किसी सिटिंग एमेले के खिलाफ इतना फर्जी मुकदमा करते है और ये केवल मेरा एलिकेशन नहीं मेरे पास आसाम की जुडिशरी का बेल ओर्डर है क्या कहती है आसाम की जुडिशरी इंस्टंट एफायर इन दे सेकंड इंफर्मेशन एफायर is not maintainable मेरे खिलाफ कोई मुकदमा बनता ही नहीं आसाम की जुडिशरी कही रिये कमिशन ओप दी ओफेंस अंडर दे सेक्शन 353 IPC प्राइम अफिशी इस नट एस्टाब्लीश प्राइम अफिशी मेरे खिलाफ कोई केस बनता ही नहीं नौ सेन पर्सन विल एवर ट्र इस दे मौड़ेस्टी ओफ लेडी पॉलिस ओफिसर इन प्रेजन सफ टू मेल पॉलिस ओफिसर्स यह आसाम की जुडिशरी कही रही है तो कॉंट्री तुड एफायर दिविक्टिम वूमन हैस डिपोज़ड अडिफरेंट स्टोरी बिफोर दिलर्नेड मेजिस्ट्रेट चाहि बेल का ओडर कह रहा है इसी ओडर में जज महोदे ने लिखाये इन विव अब टेस्टिमनी वीक्टिम वूमन इश्ट्रेट केस इस मैनुफेक्ट्ट्ट्ट्ट्रेट इस परप्रपोस अफिपें धुज्ज श्री जिगनेश मेवानी इन इतेंशन फेर लॉंगर पि परहेप्स कंसिडर डिरेक्टिंग द्यासाम पूलिस टू रिफॉर्म इटसेलफ यह कौूट का ओडर कह रहा है कि हम गूआ तक हाई को अपील करेंगे कि आसाम पॉलिस अपने चरित्र को सुधारे यहाई आसाम पॉलिस क्या कह रही है क्या कर रही है किसके इसारों पर कर रही है किसके कहने पर कर रही है जुडिशरी ने यहां तक कहा कि आपकी कस्टडी में कोई अक्यूजड है और आपको सब कुछ दुद का दुद और पानी का पानी करना है तो आप अपने बदन पे CCTV कैमेरा लगाईए इस परकार का कॉमेंट आपसम की जुडिशरी को करना पड़ा इससे ज़्यादा सर्मिनगी की बात क्या हो सकती है कि आप एक महिला का इस्तेमाल एक सिटिंग MLA को बदनाम करने के लिए कर रहे और इतना strong observations होने के बावजूद भी एक बार भी आशाम की सरकार को सर्मिनगी महसूस नहीं हुई तो सवाल यह है कि आशाम की सरकार को अचानक क्या मन हुआ कि पची सो किलोमेटर दूर बैठे गुजरात के उस विदाएक जिगनेस मिवाने के खिलाफ एफायर करे मेरा ये दावा है मेरा ये आरोफ है ये प्राइब मिनिस्टर ओफ इंडिया की ओफिस से डिजाइन हुआ कॉंस्पिरेसी है गुजरात में चुनाव है और वो चाहता है कि मुझे बदनाम किया जाए मुझे डिस्ट्रोई किया जाए और यहां तक मानो मैं कोई टेरिडिस्ट हूँ मेरे घर पे चापे किये मेरे कंप्यूटर को सीज किया मेरे MLA क्वाइटर पे रेड की लेप्टोप को सीज किया मेरे कॉंस्टूटून्स की ओफिस पे गए मेरे सेर टीम के लोगों के मॉबाइल जप्त कर लिए टीम के लोग जब अपने घर पे नहीं मिले उनके माबाब के मॉबाइल जप्त कर दिए मैं साथियों कहना चाता हूँ हम लोग पेगासेस के एरा में जी रहे जहां पर भारत इस मोदी सरकार के खिलाफ एलिकेशन है कि इस सरकार ने पत्रकार हुमन राइट्स का काम करने वाले वकील और विपक्स के नेताओं के मोबाइल और कम्पुटर में स्पाई वेर को गुसेडा है इंस्टॉल किया है गेर कानुनी तरीके से इस दौर में जब जी रहे तो मुझे ये एप्रिहेंसन चिंता क्यूं नहों कि जो मेरा कम्पुटर लिया जो मेरा लेक्टोप सीज किया जो मेरे मोबाइल के इंस्टॉमेंट लिये मेरी टीम के लोगों के मोबाइल जब की उसमें देर इस एवरी चांस की बाई अब तक उन्हों ने उसमें कुछ प्लांट किया हो सकता है तो सवाल ये हो रहा है कि इतना सारा फरजी वाड़ा करने में प्रधान मंद्री को क्या रूची है इतना सारा फेबरिकेटर केसिस करके डाई हजार किलोमेंटर दूर एक जेल में डाल कर इस देश के लोक तंत्र को भाजपा को क्या हसिल होगा करने के लिए बहुत कुछ है इन सारे मामलों में सरकार कुछ नहीं कर रही है और एक ट्वीट करने पर इतना हल्ला, इतना सोर इतना गिरपतार ही आदी रात को 12 बजे मानो किसी टेरोडिस को अब गिरपतार कर रहे हो उस प्रकार का जो आपने माहौल बनाया है मैं मानता हूँ ये देश के लिए हमारे लोक तंत्र के लिए बहुत खतरनाख है पहले उन्होंने रोहित व्यमूला को सुसाइड के लिए मजबूर किया दलीज समाज के पत्रकार साथियों को जेल में डाला चंदरशेकर की गिरपतारी करवाई और अब ये लोग मुझे खतम करना चाते है कोई युवा बोले कोई पत्रकार बोले कोई वकील बोले और उसमें भी यदि कोई दलीज समाज का युवा लीडर बोलता है तो मोधी साहब अपने कास्ट बायस के चलते उसको हजम नहीं कर पा रहे ये मैं आज इस प्रेस कॉन्फरेंस के माद्यम से आपके बीच में कहना चाहता हूँ और मोधी साहब भी गुजरात से है हम भी गुजरात से है तो उनको चैलेंज भी देना चाहते है कि मैं अपने खिलाब जो मुकद में हुए मैं उसको जैल लूँगा मैं वो सब सहन करूँगा अपने खिलाब जो केस हुए दोनों उसको वापस लेने की बात नहीं कर रहा हूँ लेकिन जिस प्रकार से गुजरात में पाटिदार कम्यूनिटी के ऊपर हुए अंदोलन के दोरान के सारे केस वापस लिए उसी प्रकार मेरे विदान जबाक्षेतर वडगाम में जो भी माइनोरिटी समाज के साथियों के ऊपर मुकद में दर्ज हुए और उना के अंदोलन के वक्त जो एफायर हुए जो मुकद में दर्ज हुए वो सारे केस आप वापस लिजिए नमबर दो ये 22 पेपर लिख हुए उसको स्पेशिल इन्वेस्टिगेटिंग टीम के दोरा उसकी जाच करवाईए नमबर तीन ये मुंद्रा के पोर्ट पर ये 1,75,000 करोड का जो ड्रक्स पाया गया उसमें गवतम अदानी का इंट्रोगेशन करवाईए और यदि इस सारे मामलों में आप एक महिने के दोरान कोई कारवाई नहीं करेंगे तो मैं चैलेंज के साथ कह रहा हूँ एक जून पे इंडेन नेशनल कॉंग्रेस का गुजरात चैप्टर और हम सारे गुजरात के लड़ने वाले लोग सड़क पर उतरेंगे और गुजरात बंद का इस मंच परसे में कॉल दे रहा हूँ मोदी जी आप भी गुजरात से है मैं भी गुजरात से हूँ आप भी समझ लीजिए जैसा कि मेरे साथी ने कहा फ्लावर नहीं फायर है जूकेगा नहीं इट्स माइ चैलेंज टो यू प्राइम मिनिस्टर उफ इंडिया थैंक यू सो मज धनिवाद जिगनेश भाई जिगनेश मेवादी जी ने जितना विस्तार से आप लोगों को बताया कि नरिंदर मोदी की जो सरकार है वो तानाशाही अंदाज में चल रही है हिटलर के अंदाज में चल रही है और ये दलित विरोधी है किस तरीके से जूटा फैबरिकेटिड केस बना कर एक नौजवान की आवाज को जो दलित था उसकी आवाज को दबाने का प्रयास किया गया और उसके साथ साथ में महिला का इस्तमाल करके हमारे लिए महिला बहुत सम्मानित है लेकिन भारते जंता पार्टी आरेसेस जो मनुवादियों की पार्टी है उनकी नजर में महिला का दर्जा क्या है वो इस बास से भी थाबित होता है आप लोगों के अगर कोई सवाल है तो आप लोग सवाल धन्यवाद राजेश भाई हम आपसे आगरा करें कि सवाल को इसी विशाय पर केंदित रखें आपके अन्य सवालों के लिए सूप्रिया जी है हमारे बीच में वो हम अलग से कर लेंगे यह नाममकिन है पूरे देश को पता है आपको पता है और आसम के मुख्यमंत्री को पता नहीं है मैं उनकी कस्टडी में हूँ एक के बाद एक एफायर मुझपर हो रही है इतना हल्ला हो रहा है डेली प्रोटेस्ट गुजुरात में हो रहा है पुरे देश में हो रहा है असाम में हो रहा है और उनको पता नहीं है उनहीं ने उनके पॉलिटिकल बोसिस की सुचना के तहट ये ओफेंस दर्ज करवाया हो सकता है और जब आसाम की जुडिशरी आपको इतना लतार रही है उसके बाद भी आप सुधरने को तयार नहीं है ये सवाल पुछना चाहता हूँ मेरा अब्जर्वेशन एक बात है जुडिशरी का ये कहना है कि आसाम इस बीकमिंग अ पॉलिस टेट ये सर्मना का बात है